उत्तराखंड के दिनेशपुर की दुर्गापुर नंबर दो गाँव में देर रात चोरी हो गई। चोरी का सारा घटनाक्रम सीसीटीवी में कैद हुआ। इसमें तीन लोग चोरी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से दो लोग माल के बाहर खड़े हैं और एक व्यक्ति मॉल के अंदर शटर तोड़कर घुसा, जिसने नकदी और राशन का सामान चुरा लिया। घटना की जानकारी दिनेशपुर पुलिस को दी गई है। चंद्र प्रकाश नाम के युवक ने बताया कि चार लोग मिलकर एक पार्टनरशिप में दुकान खोली है। इसमें देर रात चोरी की घटना सामने आई है। 112 के जरिए पुलिस को सूचना दे दी गई है। इस मौके पर बोलते हुए गदरपुर के पूर्व विधायक प्रेमानंद महाजन ने कहा कि चोरी की घटना दिनेशपुर क्षेत्र में आम है। पूरे जिले में नशे का आतंक है और दिनेशपुर पुलिस सिर्फ हेलमेट ना पहनने वालों से उगाही कर रही है। इनका अपराधियों को स्पष्ट संरक्षण है। सब लोगों को ये पहचानते हैं और ये कहते हैं कि ये लोग नशेड़ी हैं, हम इनको कहाँ पर रखें। इस तरह से नशेड़ियों को बढ़ावा दिया जा रहा है।
पुलिस प्रशासन का काम है रोकना। जहाँ तक पुलिस प्रशासन की बात है, हमारे दिनेशपुर क्षेत्र में पहले शहर में खबर ये थी कि नशा बिकता है, स्मैक अब गांव-गांव में बिकने लगा है और पुलिस को पता है। चोरियाँ आए दिन हो रही है। आप आप कह रहे हो वहाँ मॉल में इससे पहले मेरे घर पे मेरे फार्म हाउस से ट्रैक्टर का एक सामान चोरी करके ले कम से कम दस हज़ार रुपये का है और इन लोग ज़्यादातर लोहा चोरी करते हैं। पुलिस प्रशासन के पास इस समय मैंने देखा एक काम इस सरकार में प्रशासन द्वारा, पुलिस प्रशासन द्वारा विशेष रूप से किया जा रहा है, वो है शाम को दोपहर के बाद काम नहीं है तो वो पकड़ो, मोटरसाइकिल वालों को पकड़ो, रोड पे बैठ जाओ, दस बीस हज़ार पचास हज़ार एक लाख रुपए कलेक्शन करो, यही काम रह गया है।
शटर तोड़ के चोरी हुई है मॉल में तो उसमें विफलता।
मैं आपको कह रहा हूँ कि हर गली मोहल्ले में नशेड़ी हैं और पुलिस प्रशासन के लोगों को वो खाली ये दिनेशपुर नहीं है, वो पूरे ज़िले की कह सकते हो, वो जो हेडक्वार्टर है रुद्रपुर, हमारे पूरे ज़िले का हेडक्वार्टर है, वहाँ हालत बहुत ख़राब है। गली मोहल्ले में आए दिन चोरी चकोरी वो नशेड़ी लोग करते हैं, उनको पकड़ के कोई ये लोग बाग यदि पकड़े भी, आपको पता है पुलिस क्या कहती है कि साहब इनको हम कहाँ ले जाएं, कहाँ रखें, वो नशा उन्होंने ना दो तो मरने लगते हैं, ऐसा उनका वो कहना है।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।